दोस्तों आख दो मसलों पे बादचीत है एक तो पेट्रोल के प्राइस जिस तरीके से बढ़ रहा है और दूसरा रायन इंटरनेशनल से संबंदित है सबसे पहले पेट्रोल को लेके अभी जैसा आप लोगों को बालू में पिछले कुछ दिनों के अंदर पेट्रोल के दाम लगभग आठ रुपए बढ़ा दिया है और जो दिल्ली के अंदर पेट्रोल इस वक्त सतर रुपए प्रति लीटर विकरा है लेकिन अगर आप मुंबई की बात करें और दूसरे शहर कि बात करें तो पेट्रोल वाँ लगभग असी रुपए प्रति लीटर के हिसाब से दुख रहा है यह बड़ी हरानी की बात है क्योंकि इस वक्त अंतरास्टिय बाजार के अंदर पेट्रोल के दाम जो प्रति बैरल डॉलर के हिसाब से हैं वो काफी कम है बलके अगर यह कह डॉलर प्रति बैरल के हिसाब से है और 2014 में जब बीजेपी की सरकार आई थी उस वक्त पेट्रोल के दाम थे क्रूड ऑल के दाम थे जो अंतरास्टिय मार्केट में एक सो नो डॉलर प्रति बैरल और आज जब मैं आप से बात कर रहा हूं सितंबर 2017 में तो यह तिर्पन दिस्वलाव छेती यानि लगबग आधे आधे से भी कम और उस वक्त पेट्रोल के दाम 70 रुपए के आसपास थी अगर अंतरास्टिय मार्केट में पेट्रोल के दाम आधे हो गए हैं तो आज भारतिय बाजार में पेट्रोल 70 रुपए क्यों विक्रा है यह मैं यह मान सकता हूं कि भारत की अपनी कुछ समस्याओं आर्थिक समस्याओं की वज़ा से आप आधे दाम पे नहीं तो 40 रुपाइं बेच सकते हैं आप 45 बेच सकते हैं लेकिन सत्तर में बिकना यह दर्शाता है कहीं न कहीं कुछ भारी गड़बड है इस मामने में और इतने ही नहीं बीच में यह जो क्रूड आयल है जून 2016 में 28 डॉलर प्रति बैरल था और जब जन्वरी 2016 में अंतरास्टिय मार्केट में 28 डॉलर प्रति बैरल मिल रहा था उस वक्त भी भारत में पेट्रोल के दाम 56.61 और डीजल के दाम 46.43 जब एक चौथाई हो गए तब भी आप 56 रुपए में बेच रहे हो डीजल 46 रुपए में बेच रहे हो आज आधे दाम पर मिल रहा फिर भी जो है आप 70 रुपए में बिक रहे हैं और इस बारे में सरकार के तरब से कहा जा रहा है कि भई हम क्या करें हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है क्यों जो प्राइवेट कंपनी जो कंपनिया है अब मार्केट ताय करता है रोज के इसाप से पेट्रोल के दाम घटते बढ़ते रहते तो अगर सरकार कुछ नहीं कर सकती तो सरकार है क्यों मुझे लगता है कि इसमें बड़ा घुटाला है और कहीं न कहीं किसी को बड़ा फाइदा पहुंचाया जा रहा अन्यता यह संभ रुपए ही बने रहें दिल्ली के अंदर तो यह बहुत गंभीर बात है हलाकि कल सरकार की तरफ से कोई मीटिंग हुई थी लेकिन उसके बावजूद भी कोई उम्मीद नहीं है कि पेट्रोल के दाम कम होंगे तो यह एक बड़ा सवाल है और आमादी पार्टी इस पूरे मस पर देश भर के अंदर अपना विरोध प्रदर्शन जताएगी और जल्दी इस बारे में आपको सूचना दी जाएगी